हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए मोटोरोला के दो बहुत ही कमाल के लेटेस्ट फोन्स लेकर आया हूँ। एक तो दोस्तों Moto Edge 50 Fusion है, जिसने बिल्कुल ही धमाल मचा दिया, तेईस हज़ार का आपको ये मिलता है। लेकिन इसका छोटा भाई मार्केट के अंदर आ चुका है दोस्तों Moto G85, जो कि लॉन्च हुआ है दोस्तों अट्ठारह हज़ार के आसपास। तो मतलब दोनों में पाँच हज़ार का फर्क है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों फोन्स में जो है कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोस्तों, इन दोनों में छोटे भाई बड़े भाई के अंदर कितना फर्क है और पाँच हज़ार की फर्क की वजह से आपको कितने Features का फर्क मिल जाता है, आपको कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर दिखेगा और एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। चलिए देखते हैं तेईस हज़ार में Moto Edge 50 Fusion के साथ क्या क्या मिलता है। तो अनबॉक्स करते सबसे पहले मिनी बॉक्स में क्या ही बढ़िया क्वालिटी में आपको कवर मिलता है, हार्ड प्लास्टिक के टाइप का कवर भी कितना बढ़िया है, इसका कलर कितना अच्छा है। और जो दोस्तों आपको यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से, कार्ड में सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है, फिर जो है फ़ोन मिलता है जो मेरे पास है रेड टाइप के कलर में, तो मतलब कवर भी ऐसा ही है और फ़ोन भी ऐसा ही है। टाइप सी केबल दी गई है ब्लैक कलर में, जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, तो केबल आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये ब्लैक कलर में कुछ इस तरीके के लुक में एक 68 वॉट का चार्जर। अब यहाँ पे जो है ना चार्जर के अंदर टाइप सी पोर्ट है, मतलब दोनों तरफ टाइप सी केबल में आपको टाइप सी पोर्ट मिलेगा। तो ऐसा आपको जो है दोस्तों केबल देखने को मिलती है और चार्जर मिलता है। तो मतलब पुरानी अगर केबल है ना तो उसके साथ काम मतलब नहीं चलेगा, तो चार्जर मतलब और जो है केबल दोनों चीज़ आपको बॉक्स में मिल जाती है, तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको ऐसे से देखने को मिलते हैं Moto Edge 50 Fusion के साथ। चलिए देखते हैं इसके छोटे भाई G85 के साथ आपको अट्ठारह हज़ार में क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर, उसी तरीके से फिर ये मिनी बॉक्स के अंदर आपको जो है कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं। और जो दोस्तों पैकिंग जो है ना दोनों फोन्स की बिल्कुल सेम है, कलर में भी, और जो दोस्तों आपको जो यूज़र मैनुअल इस तरीके से मिलता है, लेकिन इसके साथ जो है कवर जो है थोड़ा सिंपल ट्रांसपेरेंट टाइप का है, प्लास्टिक के टाइप का। और जो है फिर जो है ब्लैक कलर में टाइप सी केबल दी गई है, लेकिन इसमें दोनों तरफ टाइप सी पोर्ट नहीं है, तो ये फर्क आपको मिलता है। इसमें एक तरफ आपको टाइप सी पोर्ट मिलता है, दूसरी तरफ यूएसबी पोर्ट है, और लास्ट में रखा हुआ मिलता है इसके साथ 33 वॉट का चार्जर। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ों में फ़र्क मिलता है, एक तो टाइप सी केबल जो इसमें थोड़ी डिफरेंट दी गई है, मतलब ओल्ड स्कूल मतलब नॉर्मल टाइप की, और उसमें तो दोनों तरफ टाइप सी पोर्ट मिलता है, और इसके साथ आपको 33 वॉट का चार्जर दिया गया है, उसके साथ अड़सठ वॉट का है। तो ये चीज़ आपको जो है Moto Edge 50 Fusion में दो बेनिफिट ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। उसका कल मतलब कवर का भी कलर काफ़ी बढ़िया है। और एक और चीज़ का फ़र्क जो है दोस्तों, जब आप फ़ोन खरीदेंगे जब आपको पता चलेगा, Edge 50 Fusion का जो बॉक्स है ना उसको खोलते ही इतने मतलब ऐसा लगता है परफ्यूम मार दिया किसी ने, इतनी खुशबू आती है उसके बॉक्स के अंदर। मतलब ये चीज़ मुझे काफ़ी बढ़िया लगी Edge 50 Fusion की, मैंने अनबॉक्सिंग में भी आपको बताया था। तो वो चीज़ जो दोस्तों Edge 50 Fusion में काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है, मतलब फुल परफ्यूम मार के फ़ोन भेजा है मोटोरोला ने। इसके बाद जो दोस्तों डिज़ाइन के बारे में बात करें तो ये दोनों ही फ़ोन्स बिल्कुल भाई भाई जैसे लगते हैं, मतलब आपको बिल्कुल भी फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा, चाहे आप Moto Edge 50 Fusion खरीदें या फिर जो है दोस्तों G85। बाकी कलर का आपको फ़र्क मिलता है, G85 के अंदर बिल्कुल ये, ये जो है नया कलर आया है ग्रीन टाइप का, दोनों के अंदर आपको वीगन लेदर फिनिश में डिजाइन दिया गया है, तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसी मिल जाती है। बाकी आपको इन दोनों फोन्स को देख के ना मतलब ऐसा लग रहा होगा कि कौन सा G85 है कौन सा Edge 50 Fusion, बस कलर का ही फर्क है। बाकी मोटोरोला की जो ब्रांडिंग मिलती है वो भी आपको बिल्कुल बीच में सेम टाइप की मिल जाती है। इसे इसी के साथ जो डिज़ाइन की क्वालिटी दी गई है वो भी दोनों में सेम मिल जाती है। और कैमरे का मॉड्यूल दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों फोन्स में कैसा आपको मिलता है, तो वो चीज़ जो है ना बिल्कुल सेम आपको मिल जाती है। आप देख सकते हैं इस तरीके के डिज़ाइन में आपको ऊपर नीचे दो कैमरे दिए गए हैं दोनों फोन्स में। फिफ्टी एमबी का जो है दोस्तों ब्रांडिंग मिल जाती है, फ्लैश लाइट बिल्कुल सेम जगह पर है।
तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसी दी गई है, बस कलर का फर्क है। बाकी आपको इन दोनों फोन्स में कलर किसका ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, लेफ्ट साइड पर ग्रीन कलर या फिर रेड टाइप का कलर या एज फिफ्टी Fusion का, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। वैसे अगर आप मुझसे पूछे तो मुझे रेड कलर ज़्यादा बढ़िया लग रहा है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों बात करें डिस्प्ले के बारे में, दोनों को ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों फोन्स में डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो किसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है। तो Edge 50 Fusion जो है ना दोस्तों बहुत ही पॉपुलर फोन है मोटोरोला का, ये बहुत ज़्यादा बिका है, तेईस हज़ार का आपको मिलता है। इसमें आपको कर्व डिस्प्ले दी गई है सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस के आसपास, लेकिन इसके अंदर आपको जो है दोस्तों Moto G85 में भी पाँच हज़ार कम रेट में कर्व डिस्प्ले मिल जाती है। तो दोस्तों ये चीज़ जो है ना मोटोरोला ने बहुत ही कमाल की कर दी, मतलब ये जो जी एटी फाइव आया ना ये भी और भी बढ़िया आ गया, क्योंकि पाँच हज़ार सस्ता भी है और इसके अंदर भी आपको वैसे ही वन टू मतलब जो है दोस्तों आपको कर्व डिस्प्ले मिल जाती है। बाकी रिफ्रेश रेट के अंदर आपको थोड़ा सा फर्क मिलता है, वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। यूआई दोनों के अंदर आपको जो मतलब फ्रंट से आप देखेंगे ना दोनों फोन्स बिल्कुल सेम ही लगते हैं, क्योंकि भाई भाई हैं दोस्तों दोनों। बाकी जो है दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो रिफ्रेश रेट मिलता है तो छोटे भाई बड़े भाई में कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो फर्क होता ही है। तो दोस्तों Moto G85 के अंदर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है और Edge 50 Fusion में वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का मैक्सिमम रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। तो जो स्मूथनेस है दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया है, लेकिन Edge 50 Fusion के अंदर आपको और भी ज़्यादा स्मूथनेस देखने को मिलती है। तो दोस्तों मतलब छोटा भाई बड़ा भाई से कहीं ना कहीं मतलब नीचे रहता है, तो वो चीज़ जो है इन दोनों फोन्स में भी है। बाकी प्राइसिंग जो है दोस्तों पाँच हज़ार का फर्क है, तो उस वजह से बेनिफिट तो आपको मिलता ही है। यूआई बहुत ही कमाल का है, दोनों फोन्स को यूज़ करने का एक्सपीरियंस जो है ना बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। नोटिफिकेशन बार वगैरह भी मतलब आपको अलग ही मजा आने वाला है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो एजिस बेजल्स मिलते हैं वो भी दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया जो है दोस्तों काफ़ी कम मिलते हैं। चिन का साइज भी बहुत छोटा है। बाकी कहीं ना कहीं जो है डिस्प्ले के जो कलर्स हैं Edge 50 Fusion के थोड़े और ज़्यादा बढ़िया हैं, लेकिन आपको दिक्कत नहीं होगी। जी एटी फाइव में भी आपको बिल्कुल ही वैसे ही मतलब मज़ा मिलने वाला है दोस्तों। डिस्प्ले के कलर्स को लेकर, ब्राइटनेस को लेकर ये भी काफ़ी कमाल का है। और सबसे मेन चीज़ तो डिज़ाइन है, बिल्कुल ही सेम डिज़ाइन मिलता है, तो पाँच हज़ार रुपये बच भी जाते हैं दोस्तों। आपको जो है मतलब सेम टाइप की डिस्प्ले मिल जाती है, सेम क्वालिटी में, सेम डिज़ाइन में, साइज भी वही है। रिफ्रेश रेट थोड़ा सा कम है, लेकिन वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ भी आपको मज़ा ही आ जाएगा दोस्तों, मतलब एक्सपीरियंस काफ़ी स्मूथ मिल जाएगा। तो वो चीज़ आपको जो है मतलब थोड़ा सा refresh rate Edge fifty Fusion से तो कम है, लेकिन दिक्कत कोई नहीं है दोस्तों। एक्सपीरियंस काफ़ी स्मूथ मिलने वाला है इसके अंदर भी, क्योंकि इस मतलब इस बजट के अंदर जितने भी फोन्स आपको मिलते हैं ना सभी में वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो आपको जी एट्टी फाइव के अंदर भी वैसे मिल जाता है। Edge 50 Fusion के अंदर थोड़ा सा ज़्यादा बढ़िया है। लेफ्ट साइड से देखेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको सिम की ट्रे मिल जाती है। अब ये डायलॉग बदलना पड़ेगा क्योंकि सिम की ट्रे साइड से अब गायब हो चुकी है, मतलब छः साल हो गए, ढाई हज़ार के आसपास वीडियोस बन चुकी हैं, सभी में लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे होती है। लेकिन अब जो है दोस्तों अब जो है डायलॉग बदलना पड़ेगा क्योंकि जो है सिम की ट्रे आ चुकी है नीचे। दोनों ही फोन्स में सिम की ट्रे नीचे की तरफ दी गई है, हेडफोन जैक नहीं मिलता, दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं। चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर जो है दोस्तों नीचे की तरफ मिल जाता है, माइक, साइड में वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों आपको मिलता है डिस्प्ले के अंदर ही, तो ये चीज़ आपको जी एटी फाइव में भी बढ़िया मिल जाती है, मतलब पाँच हज़ार कम कीमत में इसमें भी आपको सेम फीचर दिए गए हैं। डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल जाता है, दोनों में नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है ऊपर की तरफ, तो ये चीज़ भी दोनों के अंदर सेम है।
बात करें दोस्तों रैम और स्टोरेज को लेकर तो इन दोनों फोन्स के अंदर आपको दी गई है दोस्तों आठ जीबी रैम, एक सौ अट्ठाईस जीबी इंटरनल स्टोरेज तो एट जीबी रैम मिल जाती है दोनों के अंदर, one twenty eight GB storage दी गई है तो ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर एक जैसे मिल जाती है दोस्तों। रैम और स्टोरेज को लेकर भी जो दोस्तों दोनों स्मार्टफोन्स आपको बराबर मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का कौन सा वर्जन मिलता है वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो इन दोनों ही फोन्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का फोर्टीन वर्जन दिया गया है लेटेस्ट, तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया एक जैसे मिल जाती है। इस चीज़ को लेकर दोनों स्मार्टफोन्स आपको काफ़ी बढ़िया एक जैसे मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो बैटरी मिलती है, प्रोसेसर मिलता है, उसके बारे में बात करें तो एज फिफ्टी Fusion के अंदर आपको मिलता है दोस्तों Snapdragon seven S gen two processor और दूसरी तरफ Moto G85 के अंदर आपको मिल जाता है Snapdragon six S gen three processor. तो दोस्तों ये चीज़ जो है दोस्तों दोनों के अंदर आपको बढ़िया तो मिल जाती है, लेकिन Edge 50 Fusion आपको थोड़ा और ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। अगर आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो Edge 50 Fusion ज़्यादा बढ़िया है। बाकी दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच के आसपास बैटरी मिल जाती है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा। फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा दोनों के अंदर आपको दिया गया है। परफॉर्मेंस आपको कैमरे की जी एटी फाइव में भी बढ़िया मिल जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत आपको ज़्यादा बेटर मिलता है दोस्तों Edge 50 Fusion. तो दोस्तों इन दोनों फोन्स के कंपैरिजन में मैं आपसे यही कहूँगा, जैसे अगर आपको मतलब जो है दोस्तों कैमरा ही बहुत ज़्यादा बढ़िया चाहिए और परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए, सबसे मेन चीज़ है परफॉर्मेंस, और आपको जो है दोस्तों इन दोनों में से कोई सा ही खरीदना है तो Edge 50 Fusion आप ले सकते हैं ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस के लिए, और ज़्यादा जो है दोस्तों चार्जर आपको ज़्यादा बेटर मिल जाता है इसके साथ। लेकिन इन दोनों फोन्स के कंपैरिजन में वैसे Edge 50 Fusion value for money तो था, बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन था, लेकिन जी एटी फाइव तो और भी मुझे ज़्यादा पसंद आया क्योंकि इसका रेट पाँच हज़ार कम है, डिस्प्ले सेम मिल जाती है, डिज़ाइन जो है दोस्तों इसके अंदर आपको जो है वैसे ही मिल जाता है, डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया, मतलब थोड़ा सा कलर्स में जो है दोस्तों Edge 50 Fusion ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन जो है मतलब मज़ा आपको वही मिल जाएगा इसके अंदर भी कलर्स क्वालिटी को लेकर। इसी के साथ कैमरा इसका भी काफ़ी बढ़िया है, बैटरी इसके अंदर भी आपको ऐसी दी गई है। बस अगर आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो जो है दोस्तों पाँच हज़ार ज़्यादा खर्च करके आप Edge 50 Fusion खरीद सकते हैं, लेकिन सारे Features आपको Moto G85 के अंदर भी क्वालिटी वाइज काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। सबसे मेन चीज़ है डिस्प्ले का design, in display fingerprint scanner, same battery, और जो दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस इसकी भी काफ़ी बढ़िया है, रैम और स्टोरेज भी आपको बराबर मिल जाती है। तो वैसे देखा जाए तो Edge 50 Fusion काफ़ी वैल्यू फॉर मनी फ़ोन है, बहुत ही बढ़िया मिलता है रेट के हिसाब से। लेकिन जी एटी फाइव ने तो और भी धमाल मचा दिया दोस्तों कम रेट में, ये और भी ज़्यादा मुझे बढ़िया लग रहा है। तो मुझे ज़्यादा पसंद आया दोस्तों कम रेट में जी एटी फाइव, क्योंकि पैसे बच रहे हैं, इस वजह से मुझे ये ज़्यादा अच्छा लगा। तो दोस्तों आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नए वीडियो आप तक पहुँचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर कर दीजिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।